हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Eduhumsafar सफ़र सफलता की और। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम लोग सेट नंबर पाँच को कवर करने वाले हैं, जो कि यह जो सेट नंबर पाँच जो है, जो bihar police की जो वैकेंसी इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पोस्ट की आई हुई है, जिसका री एग्जाम जो है सात अगस्त से होने वाला है, उसी के लिए यह Rukmini Prakashan द्वारा Vol-3 practice set आया हुआ है। जो कि यह जो Vol-3 practice set है, पूर्णतः जो bihar police का जो नया सिलेबस जो जारी किया गया है उसी आधार पर इसमें क्वेश्चन दिया गया टेंथ लेवल के आधार पर। इस वजह से सेट जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। लास्ट समय में ये सेट जो है आपको रामबाण साबित होगा, क्योंकि इसमें जो क्वेश्चन दिया गया बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिया गया है, जो कि इसमें कुल बीस प्रैक्टिस सेट तैयार किया गया, जो कि अगर बीसों प्रैक्टिस सेट अगर आप लगा लेते हैं तो इससे ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन जो है एग्जाम में हूबहू पूछने की संभावना होगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्त, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बगल में बेल आइकन है जिससे जरूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो डालें तो आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो। और वीडियो को लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। जो कि यह जो वीडियो है जो डेली आपको सुबह आठ बजे मेरे यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगा, जो कि इसका pdf पाने के लिए आप मेरे टेलीग्राम या Whatsapp group से जुड़ के ले सकते हैं, जो कि लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। जो कि सेट नंबर पाँच का पहला क्वेश्चन हम लोग आज देखते हैं। जो कि पहला क्वेश्चन जो दिया गया है, दिया गया कि निम्नलिखित मौलिक अधिकारों में से किसे डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने संविधान का हृदय और आत्मा की संज्ञा दिए थे। तो देख लेते हैं, पहला देगा धर्म का अधिकार तथा अगला देगा संवैधानिक उपचारों का अधिकार तथा संपत्ति के अधिकार तथा शिक्षा का अधिकार। यह डॉक्टर बी आर अंबेडकर जो थे संविधान के हृदय और आत्मा की संज्ञा जो दिए थे वो संवैधानिक उपचारों के अधिकार को दिए थे। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। जो कि ये भी क्वेश्चन पूछ देगा कि संवैधानिक उपचारों के अधिकार जो है यह उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया, तो यह जो किया गया अनुच्छेद बत्तीस में किया गया है। जो कि यह भी क्वेश्चन पूछा हुआ है कि किस अनुच्छेद के तहत सर्वोच्च न्यायालय जो है पांच प्रकार का रिट जारी करता है मौलिक अधिकार के संरक्षण के लिए, तो यह जो करता है अनुच्छेद बत्तीस के तहत करता है। वही क्वेश्चन पूछ देगा कि उच्च न्यायालय किस अनुच्छेद के तहत करता है, तो उच्च न्यायालय जो है अनुच्छेद दो सौ छब्बीस के अंतर्गत करता है। तो याद रखिएगा क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, वीवीआई क्वेश्चन है, इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि संविधान के किस अनुच्छेद के तहत वित्त आयोग का प्रावधान किया गया है। जो कि आज इस सेट का हम लोग लक्ष्य जो रखते हैं सत्तर से बहत्तर नंबर। अगर आपका इस सेट में सत्तर से बहत्तर नंबर आ रहा है तो आप सेफ जोन में हैं। अगर इससे आपका कम नंबर आ रहा है तो कोशिश कीजिए जो क्वेश्चन आपका गलत हो रहा है उसको बार बार रिपीट कीजिए। जिस टॉपिक से क्वेश्चन गलत हो जा रहा है और जिस बुक से आप पढ़े हुए हैं उस टॉपिक को उस बुक से आप लोग जरूर रिवीजन कीजिए। उससे क्या होगा कि आप रिवीजन कीजिएगा तो आगे चल के उस टॉपिक से क्वेश्चन गलत नहीं होगा। ऐसे करके अभी भी आप अपना स्कोर जो है बढ़ा सकते हैं। तो ये तरीका आप लोग अपना के अपना स्कोर को और बेहतर कीजिए। तो देख लेते हैं आज का दूसरा क्वेश्चन क्या दिया गया है। तो दिया गया संविधान के किस अनुच्छेद के तहत वित्त आयोग का प्रावधान किया गया है। तो यह वित्त आयोग का प्रावधान जो किया गया अनुच्छेद दो सौ अस्सी के तहत किया गया। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। जो कि ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है कि वित्त आयोग कैसी संस्था है, तो वित्त आयोग जो है एक संवैधानिक संस्था है, क्योंकि इसका संविधान में अनुच्छेद दो सौ में इसका उल्लेख किया गया है, जो कि इसका गठन किसके द्वारा किया जाता है? तो इसका गठन जो है राष्ट्रपति के द्वारा प्रत्येक पाँच वर्ष के लिए केंद्र सरकार को वित्तीय मामले पर सलाह देने के लिए किया जाता है, जो कि इसमें एक अध्यक्ष होते हैं तथा चार इसके अन्य अध्यक्ष होते हैं। जो कि ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है कि पहली बार वित्त आयोग का गठन कब किया गया था? तो भारत में प्रथम वित्त आयोग का गठन जो है उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में किया गया था, जो कि प्रथम अध्यक्ष कौन इसके थे? तो प्रथम अध्यक्ष जो थे के सी नियोगी थे। वही क्वेश्चन पूछ देगा कि पंद्रहवें वित्त आयोग के गठन कब से कब के लिए किया गया है? तो पंद्रहवें वित्त आयोग का गठन जो है 2020 से 25 तक की अवधि के लिए किया गया है, जो कि इसके अध्यक्ष जो है श्री एन के सिंह की अध्यक्षता में यह बनाया गया है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है संविधान की संकल्पना का उद्भव सबसे पहले कहाँ हुआ था? तो यह सबसे पहले जो हुआ था वह संयुक्त राज्य अमेरिका में हुआ था। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। जो कि ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है कि विश्व के प्रथम लिखित संविधान जो है वो कहाँ का है? तो विश्व का प्रथम लिखित संविधान जो है अमेरिका का ही, जो कि सत्रह सौ सतासी ईस्वी में यह बनाया गया था। जो कि अमेरिका के संविधान जो है विश्व का सबसे छोटा संविधान है, इसमें केवल सात अनुच्छेद शामिल हैं। वही क्वेश्चन पूछ रहा है कि विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा जो लिखित संविधान जो है भारत का संविधान है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो दिया एक अशोक मेहता समिति, जो कि यह जो समिति जो है तो 1977 ईस्वी में इसका संबंध किससे है? तो इसका संबंध जो है द्विस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था से है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। वही क्वेश्चन पूछ जाएगा यहाँ दिया त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था, जो कि इस, इस त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का संबंध किससे है? यह जो बलवंत राय मेहता समिति से संबंधित है, जो कि इन्होंने त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का वर्णन किए थे। तो इसका जो आंसर हो जाएगा यह द्विस्तरीय का चर्चा किया गया अशोक मेहता समिति का, इसका आंसर ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो दिया है कि भारतीय संविधान के भाग चार में दिए गए निर्देशक सिद्धांतों में निम्न में से कौन से सूचीबद्ध है? तो देख लेते हैं इसमें कौन सा सही है भाग चार के लिए। तो पहला देखे समान कार्य के लिए समान वेतन, जो कि सही है। अगला देख लेते हैं, दिया है समान नागरिक संहिता, जो कि समान नागरिक संहिता जो है इसका उल्लेख जो किया गया अनुच्छेद चौवालीस में किया गया, जो कि ये भी है। अगला दिया गया कि इस छोटे परिवार का मानदंड, जो कि यह जो है नहीं है। तथा अगला प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा का शिक्षा, जो कि ये भी नहीं है। तो इसमें बताना है कि इसमें से कौन सा सही दिया गया, तो इसमें एक और दो दिया गया, जो कि यह दिया गया बी में, इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। जो कि भाग चार में किसका उल्लेख किया गया, तो भाग चार जो है उस राज्य के नीति निर्देशक तत्व से संबंधित है, जो कि इसमें अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक यह चर्चा किया गया है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है भारत की संचित निधि से भुगतान किसके अनुमोदन द्वारा किया जा सकता है? यह जो किया जा सकता है वह भारतीय संसद के अनुमोदन द्वारा किया जा सकता है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। जो कि संचित निधि का उल्लेख जो है भारतीय संविधान में कहाँ पे किया गया है? यह जो किया गया दो सौ के एक में किया गया है। आगे क्वेश्चन देखते हैं, भारत सरकार भारत रत्न पुरस्कार संविधान के किस अनुच्छेद के तहत प्रदान करते हैं? तो यह जो प्रदान जो करते हैं अनुच्छेद 18 के तहत। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा, जो कि यह भारत रत्न जो है भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय पुरस्कार है, जो कि इसकी शुरुआत कब किया गया था? तो इसकी शुरुआत जो है उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा किया गया था। आगे देखते हैं जो दिया है संस्कृति और शिक्षा के अधिकार का उद्देश्य क्या है? तो संस्कृति और शिक्षा का उद्देश्य देख लेते हैं क्या हो जाएगा। तो दिया है किसी विशेष धर्म का प्रचार करना, जो कि नहीं है। अगला अल्पसंख्यक समुदाय की भाषा, संस्कृति और धर्म की रक्षा करना, तो यह जो हो जाएगा इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा, जो कि अनुच्छेद उनतीस जो है उसमें इसका संबंध जो है अल्पसंख्यक वर्गों के हितों के संरक्षण से संबंधित है। वही अनुच्छेद तीस जो है अल्पसंख्यक वर्गों के शिक्षा संस्थानों की स्थापना एवं प्रशासन करने के अधिकार से संबंधित है, जो कि यह जो है संस्कृति और शिक्षा के अधिकार के उद्देश्य है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं तो यह भारत के उपराष्ट्रपति का कार्यकाल कितना होता है? तो भारत के उपराष्ट्रपति जो होते हैं उनका कार्यकाल जो होता है पाँच वर्ष का होता है। इसका जो आंसर जो जाएगा बी नंबर हो जाएगा, जो कि उपराष्ट्रपति की पदावधि उनके पद ग्रहण करने से लेकर पाँच वर्ष तक होता है। हालांकि वह अपनी पदावधि में किसी भी समय अपना त्याग पत्र राष्ट्रपति को दे सकते हैं। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया एक भारतीय संविधान में भारतीय संसद के उच्च सदन राज्यसभा के सदस्य के रूप में मनोनीत होने वाली पहली महिला शास्त्रीय नर्तकी कौन थी? तो यह पहली महिला शास्त्रीय नर्तकी जो थी वो रुक्मणी देवी अरुंडेल थे। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा, जो कि इनका किस शास्त्रीय नृत्य से संबंध था? तो इनका जो संबंध जो था भारतनाट्यम नृत्य से था। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया एक नाबार्ड की स्थापना कब किया गया था? तो नाबार्ड की स्थापना जो किया गया था वह उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। वही क्वेश्चन बहुत बार ये भी पूछा गया कि नाबार्ड का पूरा नाम क्या होता है? तो नाबार्ड का पूरा नाम जो होता है National Bank of Agriculture and Rural Development होता है, जो कि इसकी स्थापना जो है किस समिति के सिफारिश पे किया गया था? तो नाबार्ड की स्थापना जो है शिवरमण समिति के रिपोर्ट पर छठी पंचवर्षीय योजना जो था उसके दौरान किया गया था। जो कि यह नाबार्ड क्या होता है? तो नाबार्ड जो है कृषि क्षेत्र का एक शीर्ष वित्तीय संस्था है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन दिया गया कि निम्न उप, उपायों में से कौन से भारतीय भुगतान संतुलन स्थिति को सुधारने में सक्षम नहीं है? तो देख लेते हैं इसमें कौन सा नहीं है। तो पहला दिया है आयात प्रतिस्थापन नीति का बढ़ावा, जो कि है। अगला है रुपये का अवमूल्यन, जो कि ये भी है। तथा अगला है आयातों पर अधिक कर लगाना, जो कि ये भी है। तथा अगला है निर्यातों पर अधिक कर लगाना, जो कि निर्यातों पर अधिक कर लगाना जो है यह जो है यह भारतीय भुगतान संतुलन स्थिति को सुधारने में सक्षम नहीं है। तो इसमें नहीं वाला बताना था, तो इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा।
आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है कैशलेस लेन देन को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार द्वारा किस समिति का गठन किया गया था? तो यह जो गठन जो किया गया था वह नीरज कुमार गुप्ता समिति का। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो कि यह रीजनिंग का क्वेश्चन है, जो कि इसका सॉल्यूशन जो आपको पीडीएफ में दे जाएगा। मैथ्स, रीजनिंग और न्यूमेरिकल पार्ट जो था उसका सॉल्यूशन पीडीएफ में दे जाता है, जो कि पीडीएफ पाने के लिए आप टेलीग्राम या व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ के ले सकते हैं। तो देख लेते हैं इसका डायरेक्ट आंसर बताते हैं। चौदह नंबर का आंसर जो जाएगा डी नंबर हो जाएगा, इसका आंसर डी नंबर तथा आगे देखते हैं पंद्रह नंबर, जो कि पंद्रह नंबर जो क्वेश्चन है इसका आंसर डी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं सोलह नंबर, जो कि सोलह नंबर जो क्वेश्चन है इसका आंसर डी नंबर हो जाएगा। तथा आगे देखते हैं सत्रह नंबर, जो कि दिया गया select the option that can be used as one word substitution बताना है फॉर द गिवन ग्रुप बताना है। तो दिया है something that can be carried easily, तो इसका जो सही जो हो जाएगा वह पोर्टेबल हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान पर ढोए जा सकता है उसी को पोर्टेबल कहा जाता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया select the most appropriate option, यहाँ फिलिंग द ब्लैंक्स बताना है। तो दिया गया if the neighbours had not dash food we might have starved, तो इसका सही जो हो जाएगा प्रोवाइडेड हो जाएगा, जो कि हो जाएगा if the neighbours had not provided food we might have starved, इसका जो आंसर जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, select the incorrectly spelled word बताना है। तो इसमें जो गलत जो दिया गया वो ए नंबर गलत दिया गया, इसका आंसर ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है select the incorrectly spelled word बताना है। इसमें गलत जो दिया गया बताना है, जो कि यहाँ जो है कट गया थोड़ा नीचे में, तो इसका देख लेते हैं क्या हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा, जो कि इसका सही जो स्पेलिंग जो हो जाएगा L E G I B L E, जो कि इसका मिलान कर लीजिएगा, इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं select the most appropriate synonyms बताना है, जो कि गिवन वर्ड दिया गया सिमिलर। सिमिलर का सिनोनिम्स क्या हो जाएगा, तो इसका सिनोनिम्स जो हो जाएगा वह हो जाएगा लाइक हो जाएगा, इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया select the most appropriate meaning of the given idioms, तो देख लेते हैं दिया गया है to pull a fast one on someone, तो इसका जो सही जो आंसर जो जाएगा वह जाएगा टू चीट समवन हो जाएगा, इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं तेईस नंबर जो क्वेश्चन देगा select the option that can be used as one word substitution for the given group of the word बताना है। तो दिया गया कि हैंड राइट इन बुक, तो यह जो हो जाएगा इसका जो सही हो जाएगा वह इसका आंसर डी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं select the most appropriate option बताना है। तो दिया गया है, यहाँ दिया गया कि if I see a snake I try to catch it, तो इसका जो सही हो जाएगा वह विल ट्राई टू कैच हो जाएगा, इसका आंसर डी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं वाक्य एक और वाक्य छः का मध्य वाक्यों का सही क्रम क्या हो जाएगा। तो देख लेते हैं इसमें वाक्य जो दिया गया है कि आज का विद्यार्थी के अध्ययन के लिए उसके पास समय ही नहीं रहता साधन तथा अंग्रेजी भाषा को सीखने में इतने समय का तथा अपव्यय कर देता है कि ज्ञान विज्ञान के अन्य विषय तथा अगला देश साधस हो जा गया है, इसके दूरगामी परिणाम देश तथा अगला देश के विकास में बाधक हो सकता है। यहाँ दिया गया कि आज का विद्यार्थी अंग्रेजी भाषा को सीखने में इतने समय का अपव्यय कर देते हैं कि ज्ञान विज्ञान के अन्य विषय के अध्ययन के लिए उसके पास समय ही नहीं रहता, साधन सभ्यास हो गया है, इसके दूरगामी परिणाम देश। इसका सही जो हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा, र ल य व हो जाएगा, इसका आंसर ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो दिए गए वाक्यांशों के लिए एक शब्द चुनना है। तो देख लेते हैं दिया है जो देखने योग्य हो, तो जो देखने योग्य हो उसे दर्शनीय कहा जाता है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है इनमें से कौन सा शब्द स्नेह का समानार्थी शब्द नहीं है। तो देख लेते हैं इसमें कौन सा नहीं है। तो पहला दिया गया तेल, तथा अगला दिया गया चिकनाहट, तथा अगला जो दिया गया गोद दिया गया, तथा अगला प्रेम दिया गया है। तो इसमें स्नेह का जो हो जाएगा गोद जो हो जाएगा समानार्थी शब्द नहीं है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। बाकी यहाँ तेल दिया गया, चिकनाहट दिया गया और प्रेम दिया गया, स्नेह का वह पर्यायवाची शब्द है। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो क्षय ना हो सके उसके लिए उपयुक्त शब्द क्या हो जाएगा। तो जो क्षय ना हो सके इसके लिए उपयुक्त शब्द जगह अक्षय हो जाएगा। इसका आंसर ए नंबर हो जाएगा। वही क्वेश्चन पूछ देगा, यहाँ दिया अग्रज, जो कि जिसका जन्म पहले हुआ है उसे अग्रज कहा जाता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है कि अंगारों पर लौटना मुहावरे का अर्थ निम्न विकल्पों में से क्या हो जाएगा। तो यह जो हो जाएगा ईर्ष्या में व्यथित होना, इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है कृष्ण का विलोम शब्द होगा, तो कृष्ण का विलोम शब्द जो हो जाएगा वह शुक्ल हो जाएगा, इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है कि फणीश्वर नाथ रेणु का जन्म स्थान है, तो इनका जन्म स्थान जो है अरौही हिंगना है, इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में शुद्ध वाक्य कौन सा है। तो देख लेते हैं शुद्ध वाक्य इसमें कौन सा है। तो पहला जो दिया है, दिया हमारे शिक्षक प्रश्न करते हैं, जो कि सही है। अगला मैं अपनी बात का स्पष्टीकरण करने के लिए तैयार हूँ, जो कि गलत है। अगला मैंने एक साल तक उनकी प्रतीक्षा देखी, जो कि ये भी गलत है। तथा यह काम आप पर निर्भर करता है, जो कि ये भी गलत है। तो इसमें शुद्ध वाक्य बताना था, तो इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो कि यह जो क्वेश्चन न्यूमेरिकल पार्ट है, इसका आंसर जो हो जाएगा वह ए नंबर हो जाएगा। इसका सॉल्यूशन पीडीएफ में रहेगा। तथा आगे देख लेते हैं, तीन एम और छः एम द्रव्यमानों की दो पिंडों का संवेग समान है, तो पिंडों की गति ऊर्जाओं का अनुपात क्या हो जाएगा। तो इसका अनुपात जो हो जाएगा दो रेशियो एक हो जाएगा, इसका आंसर डी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है कि एक अवतल दर्पण के सामने ध्रुव से 15 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी वस्तु का प्रतिबिंब दर्पण के पीछे 30 सेंटीमीटर की दूरी पर बनता है, तो रेखीय आवर्धन का मान निम्नलिखित में से कौन सा हो जाएगा। तो इसका हो जाएगा प्लस टू हो जाएगा, इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो कि गर्म करने से विस्तारण होगा, तो गर्म करने से जो विस्तारण जो होता है वह पदार्थ का घनत्व घटा देता है, इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। जो गर्म करने से पदार्थ का आयतन बढ़ता है, वही आयतन के बढ़ने से घनत्व जो होता है घटता है। वही घनत्व बराबर क्या होता है, तो घनत्व बराबर जो होता है द्रव्यमान बटा में आयतन होता है। वही क्वेश्चन पूछ देगा सबसे अधिक घनत्व किसका होता है, तो सबसे अधिक घनत्व जो होता है ओस्मियम का होता है।
आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि किसी दिए हुए समय अंतराल में एक कण के लिए वेग समय ग्राफ के अंतर्गत क्षेत्र किसके प्रतिनिधित्व करते हैं? तो यह जो प्रतिनिधित्व करते हैं विस्थापन के, इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो दिया है भंवर धाराएं कब उत्पन्न होती है? तो यह भंवर धाराएं जो उत्पन्न जो होती है वह धातु के परिवर्तीय चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा, जो कि जब कोई चालक या परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र में गति करता है तो उसके संपूर्ण आयतन में प्रेरित धारा जो उत्पन्न होती है उसी को भंवर धारा कहा जाता है, जो कि भंवर धाराएं जो होते हैं जल में उत्पन्न भावर के समान चक्रधार धाराएं होती हैं। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि बीस जांड सन और फल भित्ति दोनों खाने योग्य भाग किसमें है? तो इसमें खाने योग्य भाग जो होता है वह होता है टमाटर। इसका जो आंसर जगह सी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि समान लंबाई और व्यास के तांबे, चांदी, नाइक्रोम और कांच के चार तार हैं, जो कि इन तारों में से किसका प्रतिरोध सबसे अधिक होगा? तो सबसे अधिक जो जगह वो कांच के तार का होगा। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो देख लेते हैं। पहला देखिए प्रत्येक हार्मोन के लिए एक विशिष्ट गुण सूत्र होता है, तथा अगला देखिए प्रत्येक हार्मोन के लिए एक विशिष्ट प्रोटीन होता है, तथा अगला देखिए प्रत्येक प्रोटीन के लिए एक विशिष्ट जीन होता है। तो इसका जो सही जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा, जो कि प्रत्येक प्रोटीन के लिए एक विशिष्ट जीन होता है, जो कि डीएनए के प्रोटीन भाग में जीन कहते हैं। याद रखिएगा डीएनए के प्रोटीन भाग जो होता है उसी को जीन कहा जाता है। जो कि ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है कि जीन जो होता है वह किसका बना होता है? तो जीन जो होता है पॉलीन्यूक्लियोटाइड का बना होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया एक बैंकिंग लोकपाल योजना की शुरुआत किसने किया था? तो बैंकिंग लोकपाल योजना जो है इसकी शुरुआत जो किया गया था वह रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। जो कि आरबीआई ने बैंकिंग लोकपाल की शुरुआत कब किया था? तो यह जो शुरुआत जो है एक जनवरी 2006 को लागू किया गया था। वही आरबीआई क्या है? तो आरबीआई केंद्रीय बैंक है, जो कि आरबीआई का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? तो आरबीआई का मुख्यालय स्थापना के समय कोलकाता में स्थित था, जिसे उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में बम्बई हस्तांतरित किया गया था। जो कि आरबीआई को बैंकों का बैंक कहा जाता है, जो कि इसकी स्थापना एक अप्रैल 1935 को किया गया था। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। ये भी क्वेश्चन एक बार पूछा गया कि आरबीआई जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है इसका राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? तो इसका राष्ट्रीयकरण जो है एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को किया गया था। आगे देख लेते हैं, जो दिया गया कि भारत में पहली पंचवर्षीय योजना का आधार था। तो भारत में पहली पंचवर्षीय योजना जो था इसका आधार जो था वह हैरलेट डोमर मॉडल पे था, जो कि यह पहली पंचवर्षीय योजना कब से कब चला था? तो उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन तक चला था। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया गया कि लेखा अनुदान बना है। तो लेखा अनुदान जो बना है यह जो बजट पारित लंबित होने के कारण निधि आवंटन हेतु बना है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा।
जो कि लेखा अनुदान प्रायः चार माह के लिए पारित किया जाता है, जब किसी कारण से बजट पेश करना संभव न हो पाए। वही लेखा अनुदान जो होता है राजस्व का लेखा जोखा होता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया बैंकिंग में ओवरड्राफ्ट शब्द का क्या अर्थ होता है? तो बैंकिंग में ओवरड्राफ्ट शब्द का अर्थ जो होता है अल्पकालिक वित्त पोषण सुविधा होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी के कांग्रेस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की पताका किसने उठाया था? यह जो उठाए थे वह पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। इसका जो आंसर जो जाएगा बी नंबर हो जाएगा, जो कि 26 जनवरी 1930 ईस्वी को प्रथम स्वाधीनता दिवस के रूप में संपूर्ण देश में मनाया गया था। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है कि मिताक्षरा एक हिंदू विधि ग्रंथ है, इसके रचना कौन थे? तो इसके रचनाकार जो थे वह थे बिलहण थे। इसका जो आंसर जगह बी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, सप्तवर्षीय युद्ध जो 1756 से 1763 ईस्वी तक चला था, इसके परिणाम स्वरूप निम्न से कौन सा देश को फौजों की हार हुई थी? यह जो हार का सामना जो करना पड़ा था वह फ्रांसीसी को। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा, जो कि यह सप्तवर्षीय युद्ध किसके किसके बीच हुआ था? तो यह जो हुआ था इंग्लैंड और फ्रांस के बीच हुआ था। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो कि दिया है कि 29 अप्रैल उन्नीस सौ चौवन ईस्वी को पंचशील निम्न देशों के बीच समझौता हुआ था। तो यह पंचशील समझौता जो हुआ था भारत और चीन के बीच। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। जो कि ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है कि पंचशील समझौता जो है वो भारत और चीन के उस समय प्रधानमंत्री कौन थे? तो पंचशील समझौता जो 29 अप्रैल उन्नीस सौ चौवन को हुआ था उस समय भारत के प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। वही चीन के यह प्रधानमंत्री जो थे चाऊ एन लाई थे। याद रखिएगा इन लोगों के बीच पंचशील समझौता हुआ था। इसका जो आंसर जगह सी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो दिया है कि निर्गुण संत कबीर के गुरु कौन थे? तो यह कबीर के गुरु जो थे यह जो जगह रामानंद थे। इसका जो आंसर जगह बी नंबर हो जाएगा, जो कि रामानंद को उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन के जनक माना जाता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो दिया है कि अकबर ने पंचमहल का निर्माण जो खंभे के लिए विख्यात है कहाँ किया गया था? यह जो किया गया था वह फतेहपुर सीकरी में। इसका जो आंसर जगह बी नंबर हो जाएगा, जो कि अकबर ने फतेहपुर सीकरी को राजधानी 1571 ईस्वी में बनाए थे। जो कि अकबर ने यह किसके सम्मान में बनाए थे? तो सूफी संत शेख सलीम चिश्ती के सम्मान में फतेहपुर सीकरी को राजधानी बनाए थे। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो कि काला पानी कहाँ अवस्थित है? तो ये काला पानी जो अवस्थित जो है यह उत्तराखंड में स्थित है। इसका जो आंसर जगह बी नंबर हो जाएगा, जो कि यह उत्तराखंड में स्थित काला पानी भारत और नेपाल के बीच विवादित सीमा है। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है कि दक्षिण अमेरिका के मध्य अक्षांशीय घास के मैदान का क्या नाम है? तो जो दक्षिण अमेरिका के मध्य अक्षांशीय घास का मैदान जो है उसका नाम जो है वह पंपास है। इसका जो आंसर जगह बी नंबर हो जाएगा। वही यहाँ दे प्रियरी, जो कि प्रियरी कहाँ पे है? तो प्रियरी जो है यूएसए और कनाडा में स्थित है। वही।
यहाँ दे वेल्ड, जो कि वेल्ड जो है दक्षिण अफ्रीका में स्थित है। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का कहवा पतन के नाम से जाना जाता है? तो यह कहवा पतन के नाम से जो जाना जाता है वह सेंटोस को जाना जाता है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा, जो कि यही क्वेश्चन पूछ जाएगा भारत में सबसे अधिक कहवा का उत्पादन में कौन सा राज्य है? तो सबसे अधिक जो उत्पादन जो होता है वो कर्नाटक में होता है। आगे जो क्वेश्चन देखते हैं जो कि मैथ्स का क्वेश्चन है, इसका डायरेक्ट आंसर बता देते हैं। तो पचपन नंबर जो क्वेश्चन है इसका आंसर डी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं छप्पन नंबर, जो कि इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। तथा आगे देखते हैं संतावन नंबर, जो कि इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं अंठावन नंबर, जो कि अंठावन नंबर इसका आंसर जो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं उनसठ उनसठ नंबर, जो कि उनसठ नंबर जो क्वेश्चन है इसका आंसर ए नंबर हो जाएगा। तथा आगे देखते हैं साठ नंबर जो क्वेश्चन है इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं इकसठ नंबर जो क्वेश्चन है इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं जो कि बासठ नंबर जो क्वेश्चन है इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा। तथा आगे देखते हैं तिरसठ नंबर, जो कि इसका जो आंसर जो जगह दिया गया है कि निम्न में से किस सुरक्षा उपकरण का कार्य सिद्धांत विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव पर आधारित होता है। या ऊष्मीय प्रभाव पर देख लेते हैं, पहला देखिए स्विच जो कि नहीं होता है, अगला विद्युत मोटर जो कि ये भी नहीं होता है, तथा अगला दिया गया हीटर जो कि ये भी नहीं होता है, तथा अगला दिया फ्यूज जो कि यह फ्यूज जो होता है यह जो होता है विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव पर आधारित होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा, जो कि विद्युत फ्यूज तार का प्रतिरोध उच्च और गलनांक निम्न होता है। याद रखिएगा क्वेश्चन पूछा हुआ है कि विद्युत फ्यूज जो होता है इसका तार जो होता है उसका प्रतिरोध कैसा होता है, तो इसका प्रतिरोध जो होता है उच्च होता है और गलनांक जो होता है निम्न होता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि जिन तत्वों के परमाणु क्रमांक संख्या पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह है वह निम्न में से कौन सा है, तो यह जो हो जाएगा वह इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो दिया है कि एक बार ढाले जाने के बाद गर्म करके नर्म नहीं किया जा सकने वाले प्लास्टिक को क्या कहा जाता है, तो यह जो कहा जाता है थर्मोसेटिंग प्लास्टिक कहा जाता है। इसका जो आंसर जो जगह डी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है कि निम्न में से कौन सी खुली श्रृंखला यौगिक का उदाहरण है। देख लेते हैं इसमें खुली श्रृंखला यौगिक का कौन सा उदाहरण हो जाएगा। तो पहला दे बेंजीन जो कि नहीं होगा, अगला है पायरिडीन जो कि ये भी नहीं है, तथा अगला दे इथेन जो कि इथेन जो है वह खुली श्रृंखला यौगिक का उदाहरण है। इसका जो आंसर जगह सी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जब दिया गया कि जब सोडियम एसीटेट सोडा लाइम के साथ अभिक्रिया करता है तो बनता है, तो यह जो बनता है वह मीथेन बनता है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। जो कि मीथेन का रासायनिक सूत्र क्या होता है, तो इसका रासायनिक सूत्र जो होता है सी एच फोर होता है, जो कि इसी को मार्स गैस के नाम से भी जाना जाता है। आगे देखते हैं किस यौगिक में सहसंयोजक बंध उपस्थित होते हैं, तो सहसंयोजक बंध जो उपस्थित जो होते हैं यह इथेन में होते हैं, सी टू एच सिक्स में। इसका जो आंसर जाएगा डी नंबर हो जाएगा।
आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया परमाणु के नाभिक धनात्मक कैसे होते हैं? तो परमाणु के नाभिक धनात्मक जो होते हैं वह प्रोटोनों की उपस्थिति के कारण होते हैं। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है कि अधिक H plus ion उत्पन्न करने वाले अम्ल क्या कहलाते हैं, जबकि कम H plus उत्पन्न करने वाले अम्ल क्या कहलाते हैं? तो यह जो कहा जाता है वह जो अधिक जो उत्पन्न करते हैं उसे प्रबल अम्ल कहा जाते हैं, जो कि कम जो उत्पन्न करते हैं उसे दुर्बल अम्ल कहा जाता है। इसका जो आंसर जगह सी नंबर हो जाएगा। जो अधिक करता है उसे स्ट्रांग जो है एसिड कहा जाता है, वही जो कम करते हैं वीक एसिड कहा जाता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया निम्नलिखित में से कौन सी द्विविस्थापन अभिक्रिया है? तो इसमें द्विविस्थापन अभिक्रिया जो जाएगा इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, जो दिया गया कि शाहजहां का ज्येष्ठ पुत्र दारा शिकोह की सूफी सिलसिले के अनुयायी थे। तो यह जो अनुयायी जो थे वह थे कादरिया के। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो कि क्वेश्चन दिया गया कि भारत का सबसे बड़ा मत्स्य उत्पादन राज्य कौन सा है? तो सबसे बड़ा मत्स्य उत्पादन राज्य जो है वह आंध्र प्रदेश है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा, जो कि 18 मई 2023 तक आंध्र प्रदेश भारत में मछली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। वही दूसरा स्थान किसका है? तो दूसरा स्थान जो है पश्चिम बंगाल का है। वही तीसरा स्थान किसका है? तो तीसरा स्थान जो है गुजरात का है। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो दिया है कि अभिनव भारत सोसाइटी के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो देख लेते हैं यहाँ जो कथन दिया गया इस पर विचार करना है। तो पहला जो दिया गया है यह दिया गया कि यह सोसाइटी समाजवादी का एक समुदाय था जो सशस्त्र क्रांति में विश्वास रखता था, जो कि यह जो दिया गया वो सही दिया गया है। तो अगला दिया गया इस सोसाइटी की स्थापना जयप्रकाश नारायण द्वारा किया गया था, जो कि ये भी दिया गया सही दिया गया है। तथा अगला दिया मित्र मेला एक क्रांतिकारी गुप्त संस्था का नाम बदलकर 1904 ईस्वी में अभिनव भारत रखा गया, जो कि यह जो दिया गया गलत दिया गया है। तो इसमें बताना है कि नीचे दिए कोड का उपयोग करके सही कथन का चयन करना है। तो इसमें सही जो हो जाएगा एक और दो सही दिया गया, इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, भारत में निम्नलिखित में से किस स्थान पर सबसे अधिक वर्षा होता है? तो यह जो सबसे अधिक वर्षा जो होता है वो मेघालय के मानसीराम में, इसका जो आंसर जगह सी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है कौन सुमेलित नहीं है, मतलब इसमें कौन सा गलत है। तो पहला दिया है सोलह अक्टूबर, जो कि सोलह अक्टूबर विश्व खाद्य दिवस, जो कि सही है। अगला दिया गया कि नौ अक्टूबर विश्व डाक दिवस, जो कि ये भी सही है। तथा अगला दिया आठ अक्टूबर, जो कि भारतीय वायु सेना दिवस, जो कि सही है। अगला पाँच अक्टूबर अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध जन दिवस, जो कि अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध दिव-, जन दिवस जो है यह एक अक्टूबर को मनाया जाता है, पाँच अक्टूबर को नहीं मनाया जाता है, जो कि पाँच अक्टूबर को विश्व शिक्षक दिवस मनाया जाता है। तो यह जो दिया गया गलत दिया गया, इसका जो आंसर जाएगा डी नंबर हो जाएगा।
आगे देखते हैं, यह भारत का रेलवे एवं यातायात विश्वविद्यालय कहाँ अवस्थित है? यह जो अवस्थित जो है बड़ोदरा में है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा, जो कि भारत का सबसे पुराना विश्वविद्यालय कौन सा है? तो भारत का सबसे पुराना विश्वविद्यालय जो है वह तक्षशिला विश्वविद्यालय है। आगे क्वेश्चन देखते हैं, होमी भाभा पुरस्कार किस क्षेत्र में विशेष योगदान के लिए दिया जाता है? तो यह जो पुरस्कार जो दिया जाता है वह नाभिकीय ऊर्जा में यह विशेष योगदान के लिए यह पुरस्कार दिया जाता है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। क्योंकि ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है कि परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम के जनक किसे माना जाता है? तो परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम के जनक जो है होमी जहांगीर भाभा को माना जाता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं, यह इंटरपोल का मुख्यालय स्थित है। तो सबसे पहले तो यही जान लेते हैं कि इंटरपोल का पूर्ण रूप क्या होता है। तो इंटरपोल का वो जो है उसका पूरा नाम जो होता है इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन होता है, जो कि इसे दुनिया का सबसे बड़ा पुलिस संगठन कहा जाता है, जो कि इसका मुख्यालय जो है वह लियोन फ्रांस में है। इसका जो आंसर जो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। वही क्वेश्चन पूछा गया कि भारत जो है वो इसका संस्थापक सदस्य था या नहीं, तो इसका भारत जो था संस्थापक सदस्य था, जो कि इसका मुख्य कार्य क्या होता है? तो इसका मुख्य कार्य होता है अंतर्राष्ट्रीय अपराध से लड़ने हेतु सदस्य देशों की पुलिस को एक साथ काम करने हेतु सक्षम बनाना होता है। जो कि इसके वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो इसके वर्तमान अध्यक्ष जो है अहमद नासर अल राइसी हैं। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया किस भारतीय शतरंज खिलाड़ी ने महिला फीडा you twenty विश्व शतरंज चैंपियनशिप 2024 का खिताब जीते हैं? तो यह जो किताब जो जीते हैं वह जीते हैं दिव्या देशमुख ने। इसका जो आंसर जगह डी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, जो दिया है कि राष्ट्रीय सांख्यिकी संगठन एन एस ओ को अंतिम अनुमान के अनुसार 2023-24 में भारतीय अर्थव्यवस्था का विकास दर क्या था? तो इसका विकास दर जो था वो 8.2%। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया है भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो सेवा का उद्घाटन कहाँ किया गया? यह जो उद्घाटन जो किया गया है कोलकाता में। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया गया कि हाल ही में किस संगठन ने बैंक ग्राहकों की शिकायत निवारण में सहायता करने के लिए यह बैंक क्लिनिक पहल शुरू किया है? तो यह बैंक पहल जो शुरू किया गया, बैंक क्लिनिक पहल, यह जो शुरुआत किया गया अखिल भारतीय बैंक कर्मचारी संघ द्वारा। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, भारत के किस राज्य में अड़तीसवें राष्ट्रीय खेल 2024 का मेजबानी की जाएगी? तो यह जो मेजबानी जो किया जाएगा वह उत्तराखंड में। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, जो दिया है मैथ्स का क्वेश्चन, इसका डायरेक्ट आंसर बता देते हैं। इसका आंसर जगह बी नंबर हो जाएगा। तथा आगे देखते हैं छियासी नंबर जो क्वेश्चन दिया गया, जो कि इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। तथा आगे देखते हैं सतासी नंबर, जो कि इसका आंसर ए नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं अट्ठासी नंबर, जो कि इसका जो आंसर जगह डी नंबर हो जाएगा। तथा आगे देखते हैं 89 नंबर जो क्वेश्चन है इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा। तथा आगे देखते हैं नब्बे नंबर जो क्वेश्चन है इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा।
तथा इक्यानवे नंबर जो क्वेश्चन है इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा। तथा आगे देखते हैं बानवे नंबर जो कि दिया गया है, कोशिका में राइबोसोम का क्या कार्य होता है? तो कोशिका में राइबोसोम का कार्य जो होता है प्रोटीन संश्लेषण में सहायता करना है। इसका जो आंसर जगह डी नंबर हो जाएगा। जो कि वही क्वेश्चन पूछ देगा, कोशिका शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसके द्वारा किया गया था? तो कोशिका शब्द का प्रयोग है सर्वप्रथम रॉबर्ट हुक ने सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में किए थे। आगे देखते हैं, दिया पौधे की लंबाई किससे बढ़ता है? तो पौधे की लंबाई जो बढ़ता है वह शीर्षस्थ विभाज्योतक से बढ़ता है। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया इनमें से कौन सा व्यसन मुक्ति के लिए उत्तम साधन साबित है? तो देख लेते हैं इसमें सबसे मुक्ति के लिए सबसे अच्छा जो है वो कौन सा है? तो पहला दिया विटामिन के, अगला दिया टेराटोजन तथा अगला विटामिन सी तथा इनमें से कोई नहीं। तो इसमें जो जगह विटामिन सी हो जाएगा, इसका जो आंसर जगह सी नंबर हो जाएगा। क्योंकि विटामिन सी जो होता है इसका रासायनिक नाम क्या होता है? तो इसका रासायनिक नाम जो होता है एस्कॉर्बिक एसिड होता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया अस्तनी में निम्न हार्मोनों द्वारा अंडोत्सर्जन होता है। यह जो होता है वह एफ एस एच और एल एच द्वारा होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो कि क्वेश्चन देगा कि फल में असली ट्रू तथा नकली फाल्स फलों का गुण सम्मिलित होता है। यह ट्रू और फाल्स फल जो दोनों सम्मिलित जो होता है यह होता है आपको काजू में। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, लसिका आंतों में पाचित और अवशोषित निम्न से किसके परिवहन करती है? तो यह जो परिवहन जो करता है वह वसा का। इसका जो आंसर जगह सी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं इनमें से कौन सा एक कोशिकीय जीव है? तो देख लेते हैं इसमें एक कोशिकीय जीव कौन सा है। तो पहला जो दिया गया जू दिया गया तथा अगला है पैरामीशियम, जो कि पैरामीशियम जो है एक कोशिकीय जीव है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। जो कि एक कोशिकीय जीव वह जीव होते हैं जिसमें केवल एक ही कोशिका होते हैं, जो कि एक कोशिकीय जीव में एक ही कोशिका जीव के सभी प्रकारों में पूरी करते हैं। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो कि दिया है कि मेंडल ने अपने प्रयोगों में मटर के पौधे के निम्नलिखित में से किस विशेषता का उपयोग नहीं करता है? तो देख लेते हैं कौन सा नहीं करता है। तो पहले मटर के पौधे की लंबाई तथा अगला बीज की आकृति तथा अगला फूलों का रंग तथा अगला पत्तों की आकृति। तो यह जो हो जाएगा इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे जो क्वेश्चन देखते हैं जो कि आज का आखिरी क्वेश्चन है, जो कि दिया है कि निम्न में से असत्य कथन का पहचान करें, मतलब इसमें जो गलत दिया गया उसका पहचान करना है। तो पहला दे सम इलेक्ट्रॉनिक स्पेसीज में धनायन का धनात्मक आवेश जितना ही कम होगा आयनिक त्रिज्या उतनी ही कम होगी, जो कि यह जो दिया गया गलत दिया गया है। अगला दे सम इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीजों में ऋणायक या ऋणात्मक आवेश जितना ही अधिक होगा आयनिक त्रिज्या उतनी ही बड़ी होगी, जो कि यह सही है। अगले आवर्त तालिका के प्रथम ग्रुप के नीचे की ओर जाने पर तत्वों को परमाणु त्रिज्या बढ़ती है, जो कि यह भी सही है। तो, तो अगला दे उपयुक्त में से एक से अधिक, जो कि इसमें जो गलत बताना था तो इसमें गलत ए नंबर है, इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। जो कि आज इतना ही रखते हैं। इसका पीडीएफ पाने के लिए आप मेरे टेलीग्राम या व्हाट्सअप ग्रुप से जुड़ के ले सकते हैं, जो कि लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। अगर अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
और बगल में बेल आइकन है जिसे जरूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो डालें तो आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो। और वीडियो को लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।